दिल्ली में महिलाएं कहीं भी सुरक्षित नहीं हैं, फिर चाहे वो घर चलाने वाली हो या फिर जिस्म बेचने वाली महिलाएं। इसमें महिलाओं को इतना बेशर्म होना पड़ता है कि कई बार पुरुषों के साथ संबंध बनाने पड़ते हैं, अब चाहे वो उनकी मजबूरी हो या फिर कोई आर्थिक हालात उन्हें मजबूर करते हों। बहरहाल जिस्म फरोशी के धंधे में GB road का नाम बहुत चर्चाओं में बना रहता है। आपको बता दें, GB road कोठा नंबर बावन में गोली चली। नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव और आप देख रहे हैं N27 News. दिल्ली के red light area GB road पर मंगलवार कोठे पर आए कुछ लड़कों ने ताबड़तोड़ गोलियां चला दी। आपको बता दें, पुलिस के मुताबिक मंगलवार दोपहर करीब दो बजे पुलिस को सूचना मिली कि GB road स्थित कोठा नंबर बावन पर कुछ लोगों ने गोलियां चला दी हैं। गोलियां चलने की सूचना मिलते ही जिले के वरिष्ठ पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंच गए। क्राइम टीम के अलावा एफएसएल की टीम ने मौके पर ही साक्ष्य जुटाए। क्राइम टीम के अलावा एफएसएल की टीम मौके पर पहुंच गई। वहां पुलिस को राधा और इमरान जख्मी हालत में मिले। आपको बता दें, ये दोनों वहीं काम करते थे। आपको बता दें कि राधा के सीने व इमरान के कंधे पर गोली लगी थी। घायलों को अस्पताल पहुंचाने के बाद पुलिस ने जांच शुरू कर दी। आपको बता दें कि छानबीन के दौरान पुलिस को पता चला कि कोठा नंबर बावन की संचालिका पार्वती नामक महिला है। मंगलवार दोपहर को दो बजे लड़के कोठे पर आए थे। राधा से बातचीत के दौरान इनके रुपयों को लेकर उनसे कहा सुनी हो गई। इस दौरान एक लड़के ने पिस्टल निकालकर उस पर गोलियां बरसा दी। घायल राधा तीस साल और इमरान चौधरी की उम्र छब्बीस साल बताई जा रही है। आपको बता दें कि पीसीआर की मदद से एलएनजेपी अस्पताल उन्हें भर्ती करवा दिया गया है, जहां राधा की हालत नाजुक बताई जा रही है। एक गोली राधा व दूसरी गोली पास में खड़े युवक इमरान को लगी। इमरान भी कोठे पर ही काम करता था। वारदात के बाद आरोपी पैदल अजमेरी गेट की तरफ भाग गए। पुलिस ने हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। शुरुआती जांच के बाद पुलिस को सीसीटीवी फुटेज से कई अहम सुराग मिले हैं। उसके आधार पर पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी है। तो आपने देखा कि किस तरीके से GB road, जो एक जिस्म फरोशी के धंधे के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है, वहां पर गोलीबारी की घटना हुई है और वो भी उस युवती के साथ जो वहीं पर काम करती थी। और आपको बता दें, GB road की कोई पहली घटना नहीं है, ऐसी घटना वहां पर आए दिन होती रहती है। और ऐसी खबरों को देखने के लिए देखते रहें N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।